एक राजद्रोह के मामले, सिडिशन के मामले जिस तरह से लगाए जा रहे हैं, सिविल सोसाइटी खासा आहत है। सिविल सोसाइटी ये कहती है कि आप, आप मतलब कानून मंत्री नहीं, जो, जो, अ, सिस्टम है वो, अ, डिसेंट को बंद करने के लिए राजद्रोह के मामले लगा देता है।
इस देश में जो आप फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम से जो नारा लगा रहे हैं या जो ये आरोप लगाते हैं कि डिसेंट, डिसेंट जो भी लोग करते हैं उसको हम दबा रहे हैं या, अ, अपोजिट वॉइस को नहीं सुन रहे हैं, वो वही लोग बोल रहे हैं जो सबसे ज़्यादा बोल रहे हैं। देश में वही लोग तो सबसे ज़्यादा बोलते हैं, तो कहाँ रुकावट है, किसका आवाज़ बंद किया हुआ है? मैं तो सबसे ज़्यादा टेलीविज़न में, न्यूज़पेपर, मैगजीन या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में सबसे ज़्यादा, ज़्यादा जो बकवास करते हैं वही बोलते हैं कि बोलने नहीं दिया जा रहा है। ये ताज्जुब की बात है कि हम ऐसे समाज जो अपेरेंटली इतना क्लियर है उसको भी हम डिबेट का विषय बनाता है। संविधान के प्रति जो आस्था, संविधान को जो इज्जत नरेंद्र मोदी जी ने जो दिया है, किसी प्रधानमंत्री ने नहीं दिया है इस देश में, फिर भी इल्ज़ाम लगाते हैं। ये बहुत दुख की बात है कि इस तरह से बिना मतलब का हवा में लोग उछाल देते हैं और कहते हैं कि हम लोग जो है डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स को नहीं मानते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं मानते हैं। वो तो वही लोग जो बोलते हैं जो कैओटिक सिचुएशन पैदा करना चाहते हैं, जो समाज में अराजकता पैदा करना चाहता है, वही लोग उल्टा ये जो इल्ज़ाम लगाते हैं।
लेकिन, अ, क्या, अ, जो राजद्रोह के मामले हैं या जो सिडिशन का लॉ है उसे रीलुक किया जा रहा है?
देखिए, किसी भी देश में एक कानून, अपना संविधान, उस हिसाब से सब कुछ होता है और चलता है। वो परिस्थिति के हिसाब से अपना अपना कानून बनाते हैं। अब आप किसी देश में सेडिशन लॉ का कोई प्रोविज़न नहीं है, आप उसको लेकर के इंडिया में ठोपेगा कि इंडिया में भी नहीं होना चाहिए। हर देश का अपना पैमाना होते हैं, हर देश का अपना इतिहास, अपना लेगेसी होते हैं, अपना परिस्थिति होते हैं। तो भारत देश इतना बड़ा और इतना प्राचीन देश है, इस देश के साथ किसी और देश के साथ तुलना नहीं करना चाहिए।
और चाहे ये, अ, पर्यावरण का मुद्दा हो या कोई और मुद्दा हो या विदेशी कानून हो, आप कानूनों को के, मैं चलिए उस मुद्दे पर एक बार आ-, आता हूं, लेकिन उससे पहले ये सिडिशन पर एक प्रश्न और अगर आपकी अनुमति हो। जब आप राज्य मंत्री थे, गृह राज्य मंत्री, 2016 में आपने ये कहा था कि राजद्रोह के कानून पर पुनर्विचार चल रहा है। अब आज की दृष्टि में आपका क्या मानना है, इस पर पुनर्विचार होना चाहिए, इस तरह का कानून होना चाहिए या नहीं होना चाहिए?
मुझे याद है वो राज्यसभा में क्वेश्चन आए थे और उस समय हमने कमिटमेंट दिया था पार्लियामेंट को कि जो सेडिशन का जो प्रोविज़न है वो और भी स्पेसिफिक और, और वेल डिफाइंड होना चाहिए, ऐसा उस समय मानना था। और उस समय हमने इस बात को कही थी और वो सरकार का मानना था तो मैंने कहा। लेकिन इस पे आज मैं, क्योंकि मैं होम मिनिस्टर नहीं हूँ, तो इस विषय को मैं यहाँ आपका, चाहे वो मीडिया हो, मीडिया ही क्यों ना हो, फिर भी मैं नहीं कह सकता हूँ अभी।